दोरण चार हिंदी वीडियो नमबर 6.2 हवे चठ्था पाट नो बीजो वीडियो आया हिंदी मा आपड़े पेला नाना सवल जाबो जोया जोयान बद्धा है सरस हवे थोड़ाक मोटा सवल जाबो थोड़ाक मोटा सवल जाबो तुम्हारे गाओं में कैसे कैसे घर देखने को मिलते है तुम्हारे गाओं में गास फूस वाले गास ती बनेला गास फूस वाले पची बीजो पक्के सिमेंट से बने खप्रेलों से बने खप्रेलों इटले खबर छा नड़िया थे एनसो के वाए खप्रेला गातू के पत्रों से बने लकडी और रुक्स के पत्तों से बने मकान देखने को मिलते है सरस्मजानों सवाल चे के तुम्हारे गाओं में कैसे कैसे गर दिखने को मिलते हैं तो हमारे गाओं में गास फूस वाले इतले गास ना पूया थी बनावे लो पक्के सिमेंट के भी गर दिखने को मिलते हैं खप्रेलों वाले बिलते हैं दातू के पत्रे वाले होते हैं लकडी और रुक्स के पत्तों से बने भी मकान दीखने को मिलते हैं बीजो सवाल बरसाद के मौसम में क्या क्या होता है तो बरसाद के मौसम में चारो तरफ बादल छाये रहते हैं जब बड़साद होती है तब चारो तरब क्या चाहे रहते है बादल बादल चाहे रहते है वर्षा होती है चारो और वातावरण खुसनुमा रहता है खुसनुमा है लिए हमको बहुत पसंद आता है ऐसा वाता नहीं ठंडी लगती है नहीं गर्मी लगती है ऐसा खुसनुमा दिखता है कही जगह किचड भी हो जाता है किचड मालू है कादव कई बार घर में भी पानी गूस जाता है और कई लोग वाहन आदी रास्ते पर होते हैं देखो दूसरी बार में समझाती हूँ कि वर्सात के मौसम में चारो तरफ बादल चाहे रहते हैं अपने बद्धान खबर चा क्यों थाई वर्सा होती है चारो और वातावरण खुश नुमा हो जाता है कई जगह किचड भी हो जाता है कई बार घर में भी पानी कुस जाता है और कई लोग वाहन आदी रास्ते पर हैं हवे आगड आपने जूई इसूँ त्री जो सवाल, ओले पढ़ने पर कीस तरह का नुक्सान होता है? ओले पढ़ते हैं जब, तो कीस तरह का नुक्सान होता है? तो ओले पढ़ने पर पेड़ पौधे के पत्ते जड़ जाते है तूटी जाएजे फल देने वाला रुक्षो का नुक्षान होता है फल भी गिर जाते है यह नुक्षान होता है फसल को और घर की खप्रेलो को भी नुक्षान होता है फसल खेति वाड़ी नुक्षान थाईचे और घर की खप्रेलो गर उपड़ जाते है घणिया तूटी जाए ज़े उले जब पड़ते हैं तो किस का प्रकार के नुक्सान होते हैं तो उले पड़ने पर पेड़़बदे के पत्ते जड़ जाते हैं फल देने वाले रुख्सों का नुक्सान होता है फसल और घर की खप्रे लेको भी नुक्सान होता है हमे चोथो सवार ओले पढ़ने पर तुम लोग क्या करते हो ओले पढ़ते है जब तो तुम लोग क्या करते हो तो हम लोग ओले पकड कर खाते है आप ये बरफ अड़सा पढ़े ना ये खवा है आपड़े यहाँ मस्तप बरफ नाच वसला पड़ा ना आकास माधी तो मैं लोकोई कदicação जोया आसे कि ये मने खबर नाधी हमें तो जोया अचे यहो सरस मझया ना बरफ नाच वसल पड़ा सरस ना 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 एखवाय एब भूसारा वाय बर्यागण हम ओले पकड़ कर खाते हैं एक दूसरे पर फैकते हैं खाते भी है रेक दूसरे पर फैकते हैं बड़े ओले पढ़ने पर डरके मारे घर में गूस जाते हैं जब बड़े ओले पढ़ते हैं बड़ा बड़ा बरफ के चो असले तो क्या करते हैं? हमको लग जाता है इसलिए हम दोड़कर गर में भाग जाते है तमें देखो तो अमुक जग्या है अमुक जे दिये सोय कैनेडा छे अमेरिका है जग्या है अमुक दिवसे आपने काश्मीर छे एमा हीम वर्षा था बढ़ाबाना तिया आगल लोको बरफ ना वर्षाद मा पन रमवानी मजा आपने बदू टिवी मा जोई जाते जुवा गया पड़े यूपर थी खबर पड़े बरफ नो पन वर्षाद तमें जुवा तो गाडियो उपन बद्दे बरफ बरफ जामी गेलो होई खाली जग्या वो पसंद करीने लखो एक जंगल में खाली जग्या का गर भीग रहा है तो बुढ़िया का जंगल में किसका गर भीग रहा है तो बुढ़िया का गर भीग रहा है बीजी खाली जग्या थोड़ी देर में खाली जग्या बरसने लगे तो ओले थोड़ी देर में क्या बरसने लगे ओले बरसने लगे त्रण नमबर बुढ़ी खाली जग्या चावल पका रही थी तो अंदर बुढ़ी अंदर चावल पका रही थी चुथू चुले पर पानी, खाली जग्या टपक रहा था, टप टप, चुले पर पानी, टप टपक रहा था, पात नमबर, मुझे बाग से भी ज्यादा खाली जग्या का डर लगता है, तो टपका का, बाग से ज्यादा किसका डर लगता है, टपका का डर लगता है, चो नमबर, टपका म उट से भी बड़ा खाली जग्या होगा तो जान्वर क्या होगा जान्वर अवे पसंद करे ले खाली जग्या जैणा जवाब उपर आपेला छे जान्वर, बुढ़िया, टपका, टप, टप, ओले और अंदर एमाधी पसंद करीने चे अपने खाली जग्या लखवानी छे हवे एना पच्छी नो गलत सब्द काटकर सही वाक्य बनाईए बुढ्या का वर के गर भीगने लगा तो गर भीगने लगा तो गर साची वसाच्चो छे औने वर उपर आपने लिटों मारे इसू अवे वीजो छपपर औने खपपर को छाए कोण तो छपपर को छाए कोण खपर उपर आपने चे को मारे इसू त्रण नमबर थोड़ी देर में ओले लडने के पडने लगे तो लडने नहीं पडने लगे चार नमबर बुढिया चावल पका के चखा रही थी तो पका रही थी पाच नमबर बुढिया टपका से डड़ती थी डपका से नहीं पाँ टपका से डड़ती थी अवे चो नमबर बाग सीर पर पेर रखकर भाग गया बराबने नाग पर नहीं, सीर पर पर रखकर बाग गया हवे आगड जुई शुँ निन लिखी गुज्राती वाक्यों का हिंदी में अनुवाद के दि गुज्राती वाक्यों चेनू अपड़े शुँ बनावानू छे हिंदी अनुवादन करवानू छे हवे पेलू चौमा सानों दिवसतों तो बर्सात का दिन था सुआवे बर्सात का दिन था बे नमबर रोसी हैरान थई गई तो बुढ़िया परेशान हो उठी त्रण नमबर हूँ वाक्ती बीती न थी मैं बाक्से नहीं डरती हूँ चार नमबर छापराने साचरे कौन? तो छपर को छाए कौन? छपर को छाए कौन? पाच नमबर डोसी टीपाथी बीवे चे बुढिया टपका से डरती है अब आपना सरस्मजानू हिंदी करता आवड़ी ग्यू आवड़ी ग्यू ने? चौमा सानों दीवा सो तेले बरसात के दिन थे बरसात का दिन था डोसी हैरान थे गि बुढिया परेशान हो उठी हूँ वाक्थी बीती नथी मैं बाक से नहीं डरती हूँ पची छपराने साचरे कौन? छपर को छाए कौन? डोसी टीपाथी बीवे चे बुढिया टपका से डरती है अवे आपड़े जोई है विरुद्दार थी सब्दो दीन तो रात दीन तो क्या होता? रात बीगना तो सुखना थोड़ा तो अधिक अंदर तो बाहर पास तो दूर और मुझे तो आपको पड़ी खबर यह क्या है? विरुद्दार थी सब्दो हम आगे देखते नीम न मुहाँ रोके अट देखकर वाक्या में प्रयोग जुजला उठना इटले क्रोधीत होना अब यह नू वाक्या बने आनो चुलहे पर पानी टपका तो बुढ़िया जुजला उठी चुलहे पर पानी टपका तो बुढ़िया जुजला उठी सीर पर पैर रखकर भागना तो तेज गती से भागना पुलीस को आता देखकर चोर सीर पर पैर रखकर भागने लगा आपने गमे ते वाक्या बनाई सकी आपनी जाते पन यह कई ना वहाए कि अमाजे लखेला वाक्या आपने वाक्या आपने जाते बनावी सकी हवे कोई पन वस्तु इसे 5-7 वाक्या लखवाना हवे चीत्र भागनू आपिश आपने वाग माटे 5-6 वाक्या आपने लखी सु भाग एक हिंसक प्राणी है कैसा प्राणी है? हिंसक बीजाले जी मारी ने खाए ने हिंसक प्राणी के वे बाग भारत का राश्टिय प्राणी है बाग भारत का क्या है? राश्टिय प्राणी है बाग का रंग सूनहरा बदामी जैसा है उसके बाल सूनहरे तथा काले होते उसके बाल कैसे होते हो हैं सून हरे और काले होते है उनके पूच तक सून हरे तथा काले बाल है तुम देखते हैं उसकी पूच पट्टे हैं है ना पूच पे भी पट्टे हैं है ना कितना अच्छा भगवान ने उसकी रचना की है उसकी पूच तक सून हरे तथा काले बाल है पट्टे दिखाई देते, उसकी आख और कान अधिक तेज होते हैं, आख और कान कैसे होते हैं, अधिक तेज होते हैं, बाग रात्री में सिकार करता है, रात को सिकार करता है, बाग के विशे में हमने चार पाच वाक्य लिखे हैं, वो पढ़ू फिर से, चलो फिर से पढ़ती बाग एक हिंसक प्राणी है, बाग भारत का राष्ट्रिय प्राणी है, बाग का रंग सुनहरा बादामी जैसा है, उनके बाल सुनहरे तथा काले होते हैं, उसकी पूछ तक सुनहरे तथा काले बाल के पट्टे दिखाई देते हैं, उसकी आँख और कान अधिक तेज होते हैं बाग रातरी में सिकार करता है हवे अगर्णों प्रश्णा है आपड़े बिल्ली तो बिल्ली तो बिल्ली तो बिल्ली तो मेरे गर में बिल्ली है बिल्ली एक वाच्चा नने बिल्ली एक वाच्चा नने बिल्ली एक वाच्चा मख्या, मख्य एकले माख, अनमाख हो, मेरे सीर पर मख्य मंदरा रही है, तो गंदकी पर मख्या बीन बीना रही है, अवे बीजो, लड़की तो लड़किया, लड़की स्कूल जा रही है, लड़किया मैदान में खेल रही है, पची रोटी तो रोटिया, मा मुझे एक रोटी दो पिता जी ने पाँच रोटी खाई चुडी तो चुडिया उसकी लाल चुडी टूट गई मुझे हरी चुडिया लेनी अवे आपने यहां गला पाठाई यहां गला आपड़ो पुरो थाई चे बर्याबर अवे लीची एव लख्यू छे के आनू वर्णान करवानू अवे आपने आमा कैज वर्णान करू नथी बर्याबर अवे चौपडी मा तमे जुओ आन तो एक आपिऊ छे आमा चौपडी नी अंदर वारता आपी छे चित्रवारता छे चित्रवारता थो तम नहू बताऊ छो सरस्मजानी आपने आमाती नामाती जापने चित्र वारता जोई लई सु अवे उंदर वारता आपने सामपड़ी छे ने एज वारता इंगर छे तमें जुआ तो सी सुतो छे उंदर फरा छे देखाई छे ने सी सुतो न उंदर फरा छे पछी सु करा छे, सी उंदर ने पकड़ी ले छे, पछी यहन वातों करा छे, पछी बागी जाई छे, पछी यानी जाल मदद करा छे, आएक छे बारता, मैं हिंदी में एक बार बारता कहे देती हो जंगल में एक पेड के नीचे, सोयोवे सेर का एक चुहा, बार बार कुद रहा है उपर, सेर जाग उठा और बुस्सा होकर चुहे को अपने पंजे में पकड़ लिया चुहा गिड़ गिड़ा ने लगा चुहा क्या करने लगा गिड़ गिड़ा ने लगा चुहे के गिड़ गिड़ा कर क्षमा मागने से सेर को दह आ गई सेर ने चुहे को छोड़ दिया जाते जाते चुहे ने का मैं कभी मुसिबत के समय आपकी मदद करूंगा सेर ने चुहे की बात सुनी वह चीड कर बोला अरे छोटे से प्राणी बाग यहां से तो क्या मेरी मदद करेगा चुहा डर कर बाग गया एक दिन सेर मुसिबत में पड़ा वह सिकारी के जाल में फस गया चुहे ने सेर को जाल में फसा देखकर उसकी सबसे तेज दातों से जाल काट डाली चुहे की मदद से सेर जाल में से आजाद हो गया मुक्त हो गया सेर और चुहा दोस्त बन गया इस कहानी से यह सिक मिलती है एक इस अंकट के समय छोटे वैक्ती भी कभी कभी काम आते है पड़ी खबर चलो आपने सरस्मजानी वारता भी अंदर हवे गर काम लखो लखो वीडियो बेमा लखावे लो नाट मा लखो पड़ी वीडियो बेमा जी लखायो आपने समझायो ना यह बद्दू तमार नाट नी अंदर लखवानु छे जेटलू समझायो छे बद्दू खाली वारता नाथी लखवानी है बदी सवाल जवाबो लखवाना छे बर्याबर पची आवुदारां प्रमाणे वाक्यों लखाया यह बद्दार लखवाना छे नीरोद्दार थी सकतो ने बद्दू लखाय में यह बद्दू लखवानु छे वाग इसे पांच वाक्यों लखवाना यह बद्दू आपड़े तमारे नोटनी अंदर लखवानु छे पड़ी खबर शांती थी लखजो अने मोडे कर जो आवजो बाड़ा को